शुरुआत madhya pradesh की सबसे बड़ी जाति भील जाति से आइए करते हैं। भील वैसे तो सौ से अधिक अनुसूचित जनजातियों में से एक जनजाति है madhya pradesh की, लेकिन खास तौर पर madhya pradesh में जब भील की बात करते हैं तो इनकी तादाद इन अनुसूचित जातियों में सबसे ज्यादा है और प्रदेश की कुल आबादी में भी भील का हिस्सा तकरीबन दस प्रतिशत का है। और जो दो सौ तीस सीटें आप देखते हैं madhya pradesh में कुल हैं, इसमें से सैंतालीस सीटें अनुसूचित वर्ग के लिए, अनुसूचित जनजाति के लिए रिजर्व्ड हैं और इन पर हम दो हज़ार अठारह में congress पार्टी का बहुत अच्छा प्रदर्शन रहा था। लगभग तीस इकतीस सीटें इन सैंतालीस में से congress पार्टी ने जीती थी और सोलह के करीब भारतीय जनता पार्टी ने जीती थी। तो इसीलिए जब हम इस एक जनजाति की बात करते हैं भील, जिसकी तादाद दस परसेंट है आबादी में, तो उसका आंकड़ा जानना बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। तो पहला डेटा आपके सामने हम रखने जा रहे हैं madhya pradesh के चुनाव का। भील जाति, इसमें आप देखेंगे कि पैंतीस प्रतिशत वोट भील जाति का bjp को मिलता हुआ दिखाई देता है, लेकिन आधे से ज्यादा चौवन परसेंट वोट भील समुदाय का वो congress पार्टी के पास जाता हुआ दिखाई दे रहा और ग्यारह परसेंट अन्य के पास। तो यह अपने आप में एक इशारा करने के लिए काफी है कि आज भी जो ट्राइबल सीट है, रिजर्व सीट है madhya pradesh की, उस पर किसका दबदबा जो है वो दिखाई दे रहा है। भारतीय जनता पार्टी को अभी इस वर्ग के अंदर और मेहनत करने की कोशिश है और ये वोट आखिर कितना और टूटकर congress से भाजपा की तरफ आ सकता है या इसकी गुंजाइश है, क्योंकि चुनाव में अभी कुछ वक्त है। तो इस पर सबसे पहला रिएक्शन हम भावेश का ही जानना चाहते हैं। नहीं, ये शुरुआत हमने भावेश उस उस सेगमेंट से की है जो madhya pradesh में बड़ा हावी और उसमें दिखाई दे रहा है कि congress पार्टी का एक क्लियर एज भी है।
बिल्कुल, देखिए आप madhya pradesh में congress की जो राजनीति आप देखेंगे, पहले राज जो congress की जो राजनीति रही है वो राजपूतों के इर्द गिर्द रही। राजपूत के जो सबसे बड़े नेता हुए दिग्विजय सिंह और अर्जुन सिंह, वो वहाँ के सी एम थे। और पहले जो congress की थी वो राजपूतों को लेकर बहुत गेम खेलती थी, लेकिन धीरे धीरे आप देखेंगे congress का एक मजबूत दबदबा होता गया दलित में, आदिवासी में, और उसका इस प्रेजेंट विधानसभा चुनाव में भी देखने पड़ता है, जब अगस्त के महीने में उन्होंने इसी जाति से आने वाले कांतिलाल भूरिया को एक प्रमुख अच्छा रोल दिया था। तो bjp यहाँ पे चूक किए गई है। देख, एक तो भी congress वहाँ पे पहले पिछले विधानसभा चुनाव में भी अच्छा परफॉर्मेंस की थी और इस विधानसभा चुनाव में भी आप देखेंगे congress ने एक अच्छा किया, उसको bjp को एंटी आदिवासी करके प्रमोट करना शुरू किया। खासकर वहाँ से जब आपने देखा होगा जो पार्लियामेंट का इनॉग्रेशन हो रहा था, जब प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू को इन्वाइट नहीं किया गया था, तो वहाँ से उसका असर वहाँ कुछ न कुछ दिखता जा रहा है। हालांकि आप यदि देखेंगे जो लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन हुए थे तो आदिवासी दबदबा वाले क्षेत्रों में भी bjp ने कुछ हद तक रिकवर करने की कोशिश की थी। तो इसलिए आप देखेंगे bjp का लगभग पैंतीस परसेंट वोट जो दिख रहा है वो उसी का नतीजा है। लेकिन congress अभी भी यहाँ पे एज के साथ है और ये आ, मेरे ख्याल से जो जो भी रीजन, जिस रीजन में पर्टिकुलर ये आदिवासी वोट और खासकर भील आती है, वहाँ पे आप देखेंगे जब हमने रीजन वाइज डेटा देखा था तो वहाँ पे congress का परफॉर्मेंस अभी भी अच्छा है।
अच्छा दिखाई दे रहा था। देखिए, वैसे तो कोई भी पार्टी हो वो अपने सारे गुणांकणित करके रखती है चुनाव में जाते हुए। जो टिकट भी बांटे जाते हैं उसमें बहुत देखा जाता है कि कौन सी जाति का है, कौन से वर्ग का है, इसके सामने कौन सा उम्मीदवार हो सकता है, पिछली बार पिछले चुनाव का इतिहास क्या बताया जा रहा है, या उस असेंबली सेगमेंट में किस वर्ग का कितना बोलबाला है। तो जाति का फैक्टर हर पार्टी अपने साथ लेकर के चलती है। लेकिन जब बात की जब बात आती है कि नैरेटिव किसको क्या सूट करता है, खास तौर पर भारतीय जनता पार्टी को जाति का नैरेटिव इतना सूट नहीं करता। वो उसके उसके लिए बेहतर होता है कि ब्रॉडर इश्यूज पर चुनाव हो, लार्जर इश्यूज पर चुनाव हो। अगर स्टेट पे राज्य का भी चुनाव है तो उसमें भी अगर उनकी सरकार है तो सरकार के इर्द गिर्द या चेहरे पर चुनाव हो जाए। आज मोदी जी मोदी जी जैसा चेहरा है प्रधानमंत्री का, तो प्रधानमंत्री के नाम पर कितना वोट आ सकता है। लेकिन इस जाति के चक्कर में भारतीय जनता पार्टी को लगता है कि बहुत ज्यादा उसको फंसना नहीं है। तो इसलिए इस चुनाव में खास तौर पर, क्योंकि अदर साइड का जो नैरेटिव है congress पार्टी का, वो पूरा जाति का नैरेटिव है, जाति जनगणना का, ओ बी सी का नैरेटिव है। तो क्या भारतीय जनता पार्टी उस चक्कर से बच पा रही है या नहीं, इस पर हम लोग बात करेंगे। प्रधानमंत्री का भी हमने आपके सामने जिक्र किया, आज चित्रकूट में है वो, आ, अभी उनको न्योता मिला राम मंदिर अयोध्या में, वो जाएंगे बाईस जनवरी को, उसका उसका बड़ा शोर चल रहा है। अब श्री राम का नारा सिर्फ यू पी में नहीं लेकिन पूरे देश में चलता है, तो एम पी में भी चलता है। चौदह साल के वनवास के दौरान भगवान राम ने सबसे ज्यादा समय बिताया था तो चित्रकूट और पंचवटी में बिताया था, और नरेंद्र मोदी चित्रकूट गए और वहां उन्होंने भगवान राम को याद किया। उन्हीं के शब्दों में आपको सुनाते हैं।
और अभी दो दिन पूर्व ही मुझे अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट द्वारा प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होने का निमंत्रण मिला है। इसे भी मैं अपना बहुत बड़ा सौभाग्य मानता हूं। इस अमृतकाल में देश विकास और अपनी विरासत को साथ लेकर चल रहा है।
अब संजीव श्रीवास्तव जी, प्रधानमंत्री अभी भी बात कर रहे हैं भगवान राम की विरासत की बात कर रहे हैं, वो कहते हैं विकास की बात हो, विकास के मुद्दों पर बात होनी चाहिए। ये जाति वाला मामला जो है बहुत ज्यादा भाजपा जो है इसको डिटेल में इसमें जाना नहीं चाहती, लेकिन इससे बच पा रही है क्या इन चुनाव में?
देखिए, मेरे ख्याल से जिन राज्यों में चुनाव हो रहे हैं अभी विधानसभा के, उनमें ये जाति वाला मुद्दा उत, उतना प्रभावी नहीं रहेगा या लोकसभा के अनुपात में कम प्रभावी रहेगा, क्योंकि यहाँ पे कास्ट एक फैक्टर है, डेफिनेटली है, लेकिन ये जातीय जनगणना और ये सब जो मुद्दे हाल में खड़े हुए हैं वो अभी उस तरह की गर्मी में नहीं आए, और यहाँ की जातिगत राजनीति उससे पहले भी काफी इस्टेब्लिश सी थी, इसमें कोई नया बहुत भारी फेरबदल नहीं होगा। अब देखिए, जहां तक बात, अब जैसे अभी कह रहे थे भावेश की राजपूतों की इर्द गिर्द congress की राजनीति घूमी, बिल्कुल सही बात है, लेकिन वो पिछले तीन दशक से पहले जाए तो ब्राह्मणों के इर्द गिर्द भी थी। श्यामचरण शुक्ल थे बड़े नेता, विद्याचरण शुक्ल बड़े नेता थे केंद्र में, अर्जुन सिंह के प्रतिद्वंदी। उससे पहले एक सेठी साहब थे, मेरे पूरा नाम ध्यान नहीं आ रहा, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट एक नेता आते थे वहां से। तो congress का पहले जैसे शिवजी की बारात थी या सारे आ, मतलब जो नदी तालाब थे वो जाके उस सागर में मिल जाते थे, क्योंकि पहले बड़ी पार्टी ये होती थी। फिर bjp ब्राह्मण बनियों की पार्टी की तरह देखी गई, लेकिन अब मोदी जी ने उसको बहुत हद तक न्यूट्रलाइज किया उस कॉन्सेप्ट को, क्योंकि बड़ी संख्या में पिछड़े वर्ग को टिकट्स दिए गए। लेकिन bjp की जो मुझे सबसे बड़ी एक समस्या नजर आती है विधानसभा चुनावों के संदर्भ में, वो ये है कि congress का चूंकि आला कमान कमजोर है, तो क्षेत्रीय क्षत्रप काफी मजबूत है और उस हिसाब से जातिगत नेता वगैरह मजबूत है। लेकिन चूंकि bjp का आला कमान किसी समय के इंदिरा गांधी के आला कमान जैसा है, तो बाकी सब गौण हो गए क्षेत्रीय नेता वगैरह, तो उनका जो लाभ भी मिल सकता था, क्योंकि किसी का कद ही उस तरह से नहीं बढ़ाया जाता है उस अनुपात में, तो वो एक जो केंद्रीयकरण हुआ है bjp नेतृत्व का, उसका कहीं ना कहीं खामियाजा bjp को विधानसभा चुनाव में और इस जातीय जन राजनीति के मुद्दे पे शायद कुछ झेलना पड़ता है।
जी
लोकसभा में उसकी समस्या नहीं रहती, क्योंकि लोकसभा में एक सबसे बड़ा चेहरा प्रधानमंत्री का चेहरा, प्रधानमंत्री के नाम पे वोट, तो ये एक पेच है मेरी समझ में।
ठीक नहीं, अब देखिए इसीलिए bjp का प्रयास देखिए क्या है। अब ये राम मंदिर का तो मुद्दा अभी आ गया क्योंकि प्रधानमंत्री को न्योता मिला तो अब एक बड़ा इशू वो बन गया। प्रधानमंत्री भी उसको जहां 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 मुमकिन है उस इशू को छूते जाते हैं, बताते जाते हैं। वरना इससे पहले देखिए ये अभी हमास का आतंकी हमला इसराइल पर हुआ, गाजा में युद्ध चल रहा है इसराइल फिलिस्तीन और गाजा इसराइल का। भारतीय जनता पार्टी ने राजस्थान जैसे राज्य में चूंकि congress की सरकार थी तो वहां पर तुष्टीकरण का आरोप congress पार्टी के ऊपर लगाया। हम राजस्थान की बात अलग से भी करेंगे, लेकिन madhya pradesh में आप उसका वै, वैसा कोई आरोप लगा नहीं सकते, आपकी अपनी सरकार है तो सीधे आप क्या क्या क्या, क्या कह करके आप उस मुद्दे पर जो है राजनीति को ले जाएं, चुनाव को ले जाएं। तो ये bjp ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस बात की इल्जाम लगाया राहुल जी कि ये congress पार्टी जो है ये हमास की समर्थक है, congress पार्टी आतंक करने वाली आतंक करने वाले एक एक संगठन की का, का बचाव करती है, उसकी पैरोकार है। तो मुद्दा चाहे कितना दूर का भी चुनाव हो, लेकिन चुनाव में उसको लाया गया।
देखिए, दो तीन बातें मैं इसमें कहूँगा। एक तो ये है कि जो राजनीति है राज्यों में, जैसे madhya pradesh है, छत्तीसगढ़ है, राजस्थान है, ये राजनीति जो है वो कहीं ना कहीं ब्राह्मण, राजपूत, इससे हट के ओ बी सी की तरफ जा रही है। राजनीति में ओ बी सी का जो सारा प्रभुत्व है वो बढ़ रहा है, और राजनीतिक पार्टियों का अगर अगर टिकट डिस्ट्रीब्यूशन भी देखें आप तो भी उसी तरह से हो रहे हैं कि पिछड़ी जातियों में को ज़्यादा टिकट दिए जाते हैं। दूसरी बात यह है कि जैसे आपने कहा, अब इन ये जातिगत राजनीति जो है इसका तोड़ कैसे किया जाए, क्योंकि आपने अभी भील और ट्राइबल्स की बात की, अगर madhya pradesh की ही बात करें हम तो जो ट्राइबल्स हैं वो लगभग तेईस फीसदी जो है चौबीस फीसदी ट्राइबल पॉपुलेशन है, और उसमें अगर एस सी मिला तो चालीस फीसदी है, उधर ओ बी सी पचास फीसदी है, अगर जाति की ही हम बात कर रहे हैं।
जी
तो भील की बात करें तो लगभग छियालीस लाख की पॉपुलेशन है ओवरऑल। अगर भारत की बात करेंगे तो दो करोड़ की पॉपुलेशन से ज़्यादा है इनकी, और चार पांच राज्यों में जैसे madhya pradesh है, उसके बाद राजस्थान है, उसके बाद गुजरात है, उसके बाद मेरे हिसाब से शायद महाराष्ट्र में भी काफ़ी अच्छी पॉपुलेशन। तो अब मुश्किल ये है कि इसको अगर जातिगत राजनीति हो रही है राज्यों में तो उसको कैसे तोड़ा जाए। तो उसका bjp के पास दो तोड़ हैं। जैसे प्रधानमंत्री ने अभी एक अपने भाषण में ये कहा कि मैं ये मानता हूं कि गरीब जो है वो सबसे बड़ी जाति है मेरे लिए, मैं उनके लिए काम करता हूं।
जी,
अब ट्राइबल रीजन्स में एक और प्रॉब्लम है, और जैसे आपने हिंदुत्व का आपने खुद ही कहा कि हिंदुत्व को लेकर वो बात कर रहे हैं, राम मंदिर को लेकर बात कर रहे हैं। ट्राइबल रीजन्स में एक और दिक्कत ये है कि वहाँ पर जो है वो धर्म के मुद्दे जो हैं थोड़े कम जो है, हिंदुत्व का मुद्दा जैसे है ये कम चलते हैं।
कम चलता है।
और वहाँ पर जैसे होना क्या चाहिए, ट्राइबल रीजन्स की अगर हम बात करते हैं तो होना ये चाहिए कि वहाँ पर विकास के मुद्दे ऊपर आने चाहिए, क्योंकि ट्राइबल रीजन्स में विकास कहीं दिखता है, madhya pradesh में कहीं नहीं दिखता है, और बहुत सारे जो अंदरूनी इलाके में बिल्कुल ही नहीं दिखता है। तो ऐसे में विकास के मुद्दे होने चाहिए, पानी के मुद्दे होने चाहिए, बाकी सब मुद्दे जो हैं वो सामने आने चाहिए, लेकिन आते हैं जातिगत मुद्दे, और इसी के कारण bjp वहाँ पे शायद आर एस एस के बहुत बेहतरीन काम के बावजूद वहाँ पे इनरोड्स नहीं बना पाई है। इसलिए bjp का जो फोकस है वो हिंदुत्व है, bjp का फोकस है कि ये चुनाव जातिगत ना हो पाए।
अब सात आठ परसेंट मुस्लिम पॉपुलेशन है, जैसे अगर हम यही बात कर, आपने जो कहा कि भाई धर्म का कार्ड चल जाए, तो ऐसे प्रदेश में भी, जैसे हम तीन राज्यों की अभी बात करेंगे, सात आठ परसेंट मुस्लिम वोट madhya pradesh में, नौ परसेंट के करीब राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में तो दो परसेंट है। दस परसेंट से कम वाले राज्यों में भी ध्रुवीकरण किया जा सकता है। राहुल जी, सही मेरा सवाल है।
बिल्कुल, देखो अगर आप मुस्लिम वोट की बात करें, चलिए madhya pradesh की बात करते हैं, पचास लाख का लगभग मुस्लिम वोट है, लेकिन कुछ पॉकेट्स में, मतलब पूरे अगर पूरे प्रदेश देखें तो उतनी तरह असर नहीं डालता, लेकिन हाँ एक साइजेबल पॉपुलेशन है जो कि जैसे इंदौर का इलाका है, भोपाल के इलाके हैं, उस साइड काफ़ी ज़्यादा इनकी पॉपुलेशन है और वो वहाँ पर असर डालते हैं। लेकिन आप बात करें ध्रुवीकरण अगर करेंगे तो अगर हिंदुत्व के नाम पर वोट हुआ तो फिर जाति जो है वो गॉन हो जाएगी, फिर हिंदुत्व के नाम पे पूरा वोट आएगा और ऐसे में अगर कंसोलिडेशन होता है तो bjp को फायदा रहेगा।
हम्म कुछ चलिए कुछ और समूहों की बात कर लेते हैं, जातियों की बात कर लेते हैं, क्योंकि आज हम स्पेसिफिकली बात करने जा रहे थे कि इन जातियों का जो वोट है वो किधर जाता हुआ दिखाई देता है। हमने एक बड़े ट्राइबल समूह की बात की, भील की। अब कुछ ऐसी जातियां जो ट्रेडिशनली भारतीय जनता पार्टी की की, की तरफ जाती हुई दिखाई देती हैं, जैसा अभी संजीव जी ने कहा था ब्राह्मण बनिया पार्टी कहलाती थी भारतीय जनता पार्टी, अब वैसा रहा नहीं, लेकिन फिर भी राजपूत, ब्राह्मण, बनिया ये तीन समुदाय जो हैं किधर जाते हुए दिखाई देते हैं। पहले राजपूत वोट की बात करें तो madhya pradesh में अच्छा खासा राजपूत वोट है और पैंतालीस सीटों पर उनका प्रभाव भी है। तो राजपूत वोट किधर जाता हुआ दिखाई देता है, इसमें आप देखेंगे लगभग बहत्तर परसेंट जो है वो भारतीय जनता पार्टी को राजपूत वोट मिलता हुआ एमपी में दिखाई दे रहा है, congress को केवल बारह परसेंट वोट। तो यहां लगभग एक तरफा वोट है, एक तरफा झुकाव है bjp के लिए जहां तक राजपूत वोट का सवाल है। ब्राह्मण वोट की बात कर लेते हैं। ब्राह्मण वोट में आपको आ, कैसी तस्वीर दिखाई देती है? शायद इससे भी बेहतर भारतीय जनता पार्टी के लिए अस्सी परसेंट जो वोट है ब्राह्मणों का वो भारतीय जनता पार्टी को मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। और ये याद रखिए कि यही ब्राह्मण वोट बताया गया था कि दो हज़ार अठारह में नाराज हो गया था भारतीय जनता पार्टी से आरक्षण के मुद्दे पर उस वक्त कुछ बयानबाजियों की वजह से, लेकिन अब इस बार ऐसा कोई बिखराव इसमें दिखाई नहीं दे रहा, एक पुष्ट ब्राह्मण वोट मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। जहां तक वैश्य समाज की बात है, बनिया समाज की बात है, उनकी अनुपात देख लीजिए तो वो अड़सठ परसेंट तक, लगभग सत्तर परसेंट के करीब bjp को, चौदह परसेंट के करीब अदर्स की ओर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो सज्जन, इस बार अगड़े वोट में कहीं कोई टूट दिखाई नहीं दे रही।
नहीं देखिए, इस पर बिल्कुल नहीं है। उसका एक कारण ये भी है कि दो हज़ार अठारह में क्या था कि shivraj singh chouhan बहुत बार से मुख्यमंत्री थे और थोड़ा बहुत shivraj singh chouhan ने अपने पिछड़ावाद, वो जो कार्ड होता है उसको बहुत ही कुछ ज़्यादा मजबूती के साथ खेलना शुरू कर दिया था, तो एक नाराजगी थी। और उस समय याद रखिए S C S T act के अगेंस्ट में सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट आया था, उस पर जो पार्लियामेंट्री संशोधन किए गए थे, तो उससे एक अपर कास्ट में एक नाराजगी दो हज़ार अठारह में थी। वो भाजपा से एज सच नाराजगी नहीं थी, वो उस समय परिस्थिति जन्य नाराजगी थी। अभी आप देखिए अभी क्या हो रहा है कि ये पूरा का पूरा जो ट्रेडिशनल वोट बैंक है bjp का वो वापस आ गया है और इस कारण से इस बार नेचुरल है कि जैसे जैसे ये धारणा फैलती जाएगी कि भाई congress की सरकार बन सकती है, bjp मुश्किल में है, तो याद रखिए इस बार shivraj singh chouhan जो कि हिंदुत्व की राजनीति तो करते हैं, लेकिन थोड़ी ये भी एक धारणा है वहां पे कि इन्होंने पिछड़ेवाद और पिछड़ा वर्ग जो है उसको कुछ ज्यादा ही वो अपने कार्ड के तौर पे यूज करते हैं, जो अपर कास्ट को थोड़ा चुभता भी है। इस बार क्या हुआ है, चूंकि bjp ने बहुत सारे बड़े नेताओं को अलग अलग जातियों से फील्ड कर दिया है, तो shivraj singh chouhan अब एक चुभती हुई कोई फैक्टर नहीं है। इस कारण से कोई कारण नहीं है कि इस बार वो bjp से नाराज हो। और एक और बात जो भील समुदाय का है, यह भी याद रखना चाहिए कि मालवा, निमार और जो महाकौशल रीजन है उसमें भील समाज में एक बड़ा तबका वो क्रिश्चियन है, उसमें इसलिए वो congress का ट्रेडिशनल सपोर्टर है।
अच्छा,
यही चीज अगर आप भीलाला कम्युनिटी में देखें जो उपजाति है, जो हिंदू है, या आप इधर बाकी जगह देख लें छत्तीसगढ़ के बॉर्डर पे गोंड कम्युनिटी वगैरह में, तो आपको थोड़ी अलग दिखेगी। तो भील समाज की यह है कि एक तो क्रिश्चियन फैक्टर है, दूसरा आदिवासी पार्टी चाहे छोटू भाई बसावा की बी टी पी हो या कोई भी हो, उनका भी एक हमेशा से रहा है कि अलग राजनीति हो। तो इस बार आप देखिए कि shivraj singh chouhan के कारण और S C S T act वाले मसले के कारण जो दो हज़ार अठारह में अपर कास्ट की जो नाराजगी थी, खासकर वाघेलखंड वगैरह में और बाकी कुछ राज्यों रीजन्स में, इस बार कम है। और निश्चित तौर पे आप देखिएगा जो दो तीन महीने पहले लग रहा था कि इस बार एंटी इनकम्बेंसी में हर जाति नाराज है, फोकस जरूर ओ बी सी के ऊपर है, लेकिन ये कहीं ना कहीं congress ने चूंकि ओ बी सी कार्ड खेला है तो इसके सटल रिएक्शन में काउंटर कंसोलिडेशन जो ट्रेडिशनल अपर कास्ट वोट है वो इस बार bjp के साथ आएगा और ये बहुत ही एक स्वाभाविक प्रतिक्रिया है।
हम्म हम्म अब ओ बी सी की बात कर ही लेते हैं। चुनाव का वक्त आता है तो अपनी जाति बताने का चलन भी बढ़ जाता है। सैकड़ों साल तक जिन परिवारों ने राज किया, जो राज परिवार हैं, उनकी रियासतें नहीं, वो भी बता रहे हैं कि हम भी पिछड़ी जाति से आते हैं, ओ बी सी से आते हैं, पिछड़ा समाज के हैं। madhya pradesh में रसूख रखने वाले एक रियासत के राजा ने भी कहा कि वो तो कुर्मी है। अब कुर्मी वोटर किधर है ये भी जान लेते हैं। तो आप देखेंगे आपके सामने डेटा आ रहा है। ओ बी सी की जब हम आपको बा, बात करेंगे तो आपको ये बटा हुआ दिखाई देगा बिल्कुल। चौवन परसेंट कुर्मी वोट bjp को जाता हुआ दिखाई देता है, इकतालीस परसेंट congress पार्टी के पास जाता हुआ दिखाई देता है। इसी तरह आप किराड़ वोट की बात कीजिए, अगले अगला जो समूह है उसकी बात कीजिए, जिस जाति से खुद मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan आते हैं, किराड़ धाकड़, वो देखिए वो चौरासी परसेंट तक bjp के साथ है, पांच परसेंट congress की तरफ है। तो यहां पर bjp के लिए बिल्कुल एकमुश्त वोट है। इसके अलावा यादव वोट की आप बात करें अगर, तो ये आपको डिवाइडेड दिखाई देगा, सैंतालीस परसेंट bjp, पैंतीस परसेंट congress, अन्य की तरफ अट्ठारह परसेंट। और अगर बाकी अदर ओ बी सी की बात करेंगे, बाकी पिछड़े वर्ग की बात करेंगे, तो छप्पन परसेंट ये bjp की तरफ है, congress पार्टी की तरफ बत्तीस परसेंट। तो आप अगर इसको इन चारों हमने चार हिस्सों में आपको दिखाया ओ बी सी वोट, इसको भी अगर आप जोड़ लें तो इसमें इसमें आपको एक बड़ा क्लियर डिसाइसिव एज वोट का जो है वो bjp के खेमे में जाता हुआ दिखाई देगा। जबकि ओ बी सी का मुद्दा जो है वो मुद्दा है congress पार्टी का, लेकिन फिर भी madhya pradesh में कम से कम ओ बी सी वोट के नाम पर अगर कहीं किसी के लिए कोई सेंटिमेंट दिखाई दे रहा है प्रबल, तो वो bjp के लिए दिखाई दे रहा है। कैसे देखते हैं इसको संजीव जी?
देखिए, एक तो आपने आखिर में जो बताया जो कास्ट थी वो शिवराज जी वाली, उसमें से तो चौरासी परसेंट जा रहे हैं, तो एक शिवराज के लिए भाई हमारा मुख्यमंत्री है।
बिल्कुल।
और दूसरी बात, दो हज़ार चौदह से लगातार ओबीसी को कल्टीवेट किया है bjp ने। यूपी इलेक्शंस में जो दो हज़ार चौदह की बड़ी सफलता थी उसमें ओ बी सी वर्ग के लोगों को बड़ी मात्रा में टिकट देने की बात थी।
अब ये जातिगत राजनीति का काउंटर करने के लिए हिंदुत्व आ रहा है कि हाँ, असल में तो हिंदुत्व का काउंटर करने के लिए जातिगत राजनीति का मामला विपक्ष ने उठाया है। तो ये तो मुर्गी पहले या अंडा ही बात।
जी।
तो जातिगत राजनीति तो छह महीने से शुरू हुई है, हिंदुत्व की राजनीति तो पिछले कितने लंबे समय से चल रही है, तो उसका तोड़ कहीं ना कहीं उन्होंने सोचा कि जातिगत राजनीति हो सकती है। अब उसका कितना लाभ उन्हें मिलेगा वो एक देखने की बात है। तो देखिए, bjp एमपी में bjp की जो प्रयोगशाला है आर एस एस की, जो उनका गढ़ है वो गुजरात से भी पुराना है, इसलिए वहां पे उनकी एक पैठ है। लेकिन जहां तक ये बैकवर्ड्स की पॉलिटिक्स है, बैकवर्ड्स की पॉलिटिक्स चाहे दलित चाहे दलित चाहे ट्राइबल, शुरू में आपने भील की बात की, ये congress का परंपरागत वोट बैंक रहा है और ऐसा नहीं कि उसमें बड़ी संख्या क्रिश्चियंस की है, इसलिए हिंदुत्व से ज्यादा मोबिलाइजेशन अपर कास्ट में ही होता है। ये प्रॉब्लम है। हिंदुत्व के साथ लोअर कास्ट उतने ही और बैकवर्ड्स उतने आइडेंटिफाई नहीं करते जितने अपर कास्ट प्रभुत्व वर्ग आइडेंटिफाई करता है। इसलिए आपने देखा कि अगड़ों के अंदर जबरदस्त उसकी एक वो है कंसोलिडेशन। नहीं तो दिग्विजय सिंह, अर्जुन सिंह की बात हुई थी और आप देखिए राजपूतों का बल्क ऑफ वोट congress के अगेंस्ट है। क्यों? क्योंकि वो अपर कास्ट है, वो हिंदुत्व के मुद्दे के साथ अपने आप को ज्यादा क्लोजली कहीं आइडेंटिफाइड फील करता है। तो ये ये मेरे ख्याल से ज़्यादा इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशन है। और इस तरह के जो आप समीकरण बता रहे हैं उस तरह से तो अगर ज़्यादातर कास्ट bjp के साथ है अदर देन भील्स, तो फिर कहीं ना कहीं भावेश शायद चुनावी नतीजों की तरफ भी संकेत दे रहे हैं उनकी समझ उनके अनुसार।
नहीं देखिए, वो अब जो पिछला सर्वे हमारा था उसका डेटा चल रहा है स्क्रीन पर, उसमें एक स्लाइट मार्जिन से ही सही, लेकिन bjp अलग आ, आगे दिखाई दे रही थी, सरकार बनाने की पोजीशन में दिखाई दे रही है madhya pradesh में। और अगर ये इस जैसे जो बात संजीव जी ने कहा कि अगर समाज के अंदर अलग अलग वर्गों का समर्थन भारतीय जनता पार्टी के पास लगभग सभी वर्गों में ऐसा दिखाई दे रहा है, अगड़ों में दिखाई दे रहा है, ओ बी सी में दिखाई दे रहा है, तो फिर तो ये तो जो भावेश के नंबर हैं ये जस्टिफाई ही होते हैं इससे।